हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? Nisha Bhati vlog में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए। आज मैंने कोई भी ब्लॉग नहीं डाला था कल, तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिला बिल्कुल भी ब्लॉग बनाने का। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जो मेरा रोज़ का रूटीन है वो मैं डालूँगी इससे अगली वीडियो में, क्योंकि मुझे करनी है घर की थोड़ी साफ़ सफाई। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं किस तरीके से साफ़ सफाई करती हूँ, घर की क्लीनिंग करनी है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात ही करेंगे बस आपसे, कोई भी अपना जो रोज़ का रूटीन है, घर का क्लीनिंग का रूटीन है, वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर नहीं करूँगी, आप लोगों से आज बातें ही करूँगी। तो फ्रेंड, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ऑनलाइन सामान का सिस्टम, तो मेरा जो निशा भाटी का चैनल है उसमें मेरे पास बहुत ज़्यादा कमेंट आती हैं, बहुत ज़्यादा मैं सामान भेज रही हूँ ऑनलाइन। तो आप लोग भी, आप अगर आप लोगों को भी चाहिए ऑनलाइन सामान, कुछ भी मंगवाना है मैक्रम से रिलेटेड, आपको कुछ भी मंगवाना है, कपड़ा, मैक्रम, जो भी आपको चाहिए वो मैं भेजने के लिए तैयार हूँ। आप बस मुझे कमेंट में बता सकते हैं। और तो फ्रेंड्स, मैं आज आपसे बातें करूँगी एक यूट्यूबर की। एक यूट्यूबर हैं, वो बहुत ही अच्छी वीडियो देते हैं कॉमेडी की, और उनका क्या है, चैनल को हैक कर लिया गया है एक जर्मनी की टीम ने। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मैं बस सावधान करना चाहती हूँ इसी तरीके से। विक्की विक्की प्रिंस उसका नाम, उनका नाम है, आप लोगों को पता है, वो बहुत बड़े यूट्यूबर हैं, एक लाख साठ हज़ार के करीब उनके सब्सक्राइबर हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को भी अपनी चैनल को लेके सावधान रहना पड़ेगा, क्योंकि उनके पास एक मेल आया था जो कि उन एक कुछ उनका एड्रेस वगैरह कुछ भी जो भी है, उनकी आईडी वगैरह कुछ भी उनसे मांगी, और उन्होंने वो उनको ऐसे ही बिगड़ जाने दे दी। तो उनके चैनल को इसलिए हैक कर लिया गया है। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी सावधान रहिए, किसी को भी अगर यूट्यूब पे किसी की भी कमेंट आती है, किसी का भी कुछ भी, अपना ईमेल आईडी कुछ भी नहीं बताना किसी को भी, क्योंकि उनका वो जो उनका चैनल है वो बहुत अच्छे यूट्यूबर से और बहुत अच्छी अच्छी वीडियो देते थे कॉमेडी की, बहुत अच्छा लगता था उनकी वीडियो देखने में। अब उनका चैनल नहीं है, उन्होंने अब एक नया चैनल खोला है विक्की प्रिंस टू के नाम से। तो फ्रेंड्स, आप उनकी वीडियो को देखें, बहुत अच्छी वीडियो बनाते हैं वो भी। तो उन्होंने दूसरा चैनल खोला, बहुत ज़्यादा परेशान है वो, क्योंकि मैंने देखा वो बहुत ज़्यादा रो रहे थे वीडियो में। तो तो फ्रेंड्स, बस आप लोगों को यही सावधान करना था, आप लोग किसी को भी अपनी ईमेल आईडी, अपना पासवर्ड कुछ भी कमेंट में ना बताएं। कोई कुछ भी कितना भी पूछे, अगर कमेंट का जवाब देना है आपको, अगर कोई वेरी नाइस या आपकी चैनल की तारीफ़ कर रहा है तो उसी का जवाब दे, कुछ भी उससे आगे नहीं दे।
क्योंकि फ्रेंड्स चैनल को चैनल को चलाना, चलाने में एक दो साल लग जाते हैं, लेकिन बंद होने में एक सेकंड नहीं लगती। जैसे उनके चैनल को हैक कर लिया गया, उसी तरीके से आप लोग बिल्कुल सावधान रहिए। तो फ्रेंड्स कोई आ गया तभी आप लोगों को सुनाई दी होगी वेल की आवाज़। तो फ्रेंड्स बस आपसे मेरे को यही बोलना था कि आप अपने चैनल का ध्यान रखें, क्योंकि चैनल को बिल्कुल भी किसी को भी अपनी ईमेल आईडी पासवर्ड नहीं बताएँ। तो अब जैसे कि मैंने आपको बताया था एक वीडियो में मेरे पास एक कमेंट आई थी क्रीम की तो फ्रेंड्स वो बहुत अच्छी क्रीम है जिसको मैं यूज़ करती हूँ। आप लोग देख सकते हो मेरी झाइयाँ बिल्कुल भी नहीं है, झाइयों से रिलेटेड है वो क्रीम। अगर आपके चेहरे पे क्या है कि धूप से और या फिर किसी भी मतलब कि खाने पीने की कमी से बहुत ज़्यादा झाइयाँ हो रही हैं चेहरे पे हर किसी के पे, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था उस क्रीम का नाम, और झाइयाँ मेरी बिल्कुल जा चुकी हैं। मुझे बहुत खुशी है वो अपनी इस चीज़ की, क्योंकि मेरे बहुत ज़्यादा झाइयाँ हो रही थी उस टाइम और मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था अपना चेहरा भी देखने में, क्योंकि प्रेग्नेंट थी तब तो नहीं हुई थी मेरे झाई, लेकिन उसके बाद में थोड़ी खाने पीने की कमी हो जाती है तो उससे झाइयाँ हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स उस क्रीम को आप मेरे चैनल पे जाके देखें, मैंने उस क्रीम का नाम बताया हुआ है, वाइट प्लस क्रीम नाम है उसका, वाइट प्लस प्लस के नाम से है। और उसको रात को सोते टाइम थोड़े ताज़ा पानी से वॉश करके चेहरे को तब उसको लगाना है, लगा के सोना है और फिर सुबह उठ के वॉश कर लेना है। और बहुत ही अच्छा और एकदम त्वचा एकदम अच्छी रहती है, उससे बहुत अच्छा रहता है चेहरा। और तो फ्रेंड जैसे कि मैंने आपसे कर ली है बातें, और मैं आपको अगले वीडियो में जो दिखाऊंगी वो दिखाऊंगी मैं आपको अपनी घर की थोड़ी साफ़ सफाई। और से एक बात और कहनी थी, अभी जो यूट्यूब की तरफ से एक मैसेज आ रहा है कोपा के नाम से, आपने देखा होगा, चिल्ड्रन से रिलेटेड है वो। आप इस चैनल पे अगर आपको चिल्ड्रन से रिलेटेड कोई भी वीडियो डालनी है तो आप पहले अपने चैनल की सेटिंग कर लें। सेटिंग करना मैं आपको, आप कमेंट में बोलोगे तो मैं आपको दिखा दूंगी किस तरीके से सेटिंग करनी है, क्योंकि मैंने कर ली है। मेरे इस वीडियो में बच्चे आए हुए हैं, कितनी दो तीन वीडियो में मैंने बच्चों को लिया हुआ है। लेकिन अगर आपको बच्चों को, अगर आपको ये है कि हम बच्चों को लेना चाहते हैं तो आप उसमें जाके सेटिंग कर सकते हैं। अगर आप बच्चों को नहीं, क्योंकि गूगल ने क्या कर दिया है अभी, अगर आपके वीडियो में बच्चे आए हुए हैं, अगर आपने सेटिंग नहीं करी है तो आप गूगल आपके चैनल को बंद कर देगा इसी महीने तक। तो आप लोगों को इस चीज़ का ध्यान देना है, आप अपनी सेटिंग को कर लें जो जो आपको करना है, चिल्ड्रन से रिलेटेड है वो। और अगर आप वीडियो में, जैसे कि मैं अभी बच्चों को नहीं लेके आती हूँ, मैंने तो सेटिंग कर ली है, मेरे को पता है, तो मैंने तभी भी मैं बच्चों को नहीं ले रही हूँ अभी, क्योंकि बच्चों की क्या है, बच्चों का बहुत अच्छा सिस्टम किया है गूगल ने, क्योंकि बच्चों की वीडियो अलग से होंगी, हम लोग देखेंगे बच्चों की वीडियो वीडियो, लेकिन हम उन पर कमेंट नहीं कर पाएंगे, बच्चे की वीडियो बच्चे ही देख पाएंगे। तो और अभी ऐसा भी किया है, मैंने बच्चे की वीडियो देखी, नहीं खुल रही है वो, आप यूट्यूब पे जाके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इतनी ही आपसे थोड़ी सी बातें कर ली है मैंने, और मैं आपको अगली वीडियो में क्लीनिंग दिखाऊँगी, मैं करूँगी अपने घर की साफ़ सफ़ाई। और हाँ फ्रेंड्स, एक बात और करनी थी आपसे, मुझे बनानी है गुलाब जामुन, और आप चाहें तो मुझे कमेंट में बता सकते हो, मैं आपको खोए वाली भी बना सकती हूँ, जो मावा से बनती है वो भी बता सकती हूँ। और जो आपको मैं मैं बनाऊँगी अभी पैकेट वाली पैकेट वाली बहुत ही फटाफट बन जाती है गुलाब जामुन, और बहुत ही अच्छी और टेस्टी भी लगती हैं वो। तो मेरे को अभी बनाने थे चार पैकेट के करीब मैं बनाऊँगी। और मेरी एनिवर्सरी आने वाली है, आप लोगों के साथ मैं ज़रूर शेयर करूँगी अपनी पार्टी, जो हम एनिवर्सरी पे पार्टी करते हैं वो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। आप लोग को दिखाऊँगी किस तरीके से मैं बनाती हूँ, और उस पर मैं घर पे ही बनाती हूँ ज़्यादा कुछ, मेरे को हर चीज़ आइटम बनाना आता है। तो फ्रेंड्स, अभी मैं कल बनाऊँगी गुलाब जामुन, आपको अगली वीडियो में देखने को मिलेगा एक नई। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आप लोगों से कर ली थी दोपहर में थोड़ी सी बातें, अभी शाम हो चुकी है और मैं जा रही हूँ दूध लेने, क्योंकि आप लोगों को पता है कि मैं इस टाइम दूध लेने जाती हूँ। पाँच बज चुके हैं, पाँच बजे जाती हूँ मैं। तो फ्रेंड्स, आज मैंने बनाई थी दाल बाटी, तो आप लोगों के साथ में वो रेसिपी शेयर करूँगी, क्योंकि मैं उसको शुरुआत से नहीं दिखा पाई थी, लेकिन मैं आपको शुरुआत से बता दूँगी इसमें क्या-क्या करना है, कि आटा कितना लेना है। तो सबसे पहले आटा लेना है, मतलब कि मैंने एक के जी आटा लिया था, उसमें मैंने थोड़ी सी अजवाइन डाली थी और थोड़ा सा घी डाला था, और आटा हमने जो नॉर्मली रोटी बनाते हैं वही लिया था, और थोड़ी सी हल्दी डाली थी। और मैंने उसको थोड़ा अच्छे से ज़्यादा लूज नहीं गूंदा था, थोड़ा टाइट ही गूंदा था। उसको गूंदने के बाद में मैंने उसको एक पतीले में उसकी बाटी बना ली थी, थोड़ी इस तरीके से गोल गोल जैसी रहती है, आप लोगों को पता है बाटी, वो मैंने बना ली थी। और फिर मैंने उसको एक पतीले में उबाला था। पहले उनको उबालना होता है और फिर जो बाटी वाला बर्तन होता है उसमें उनको अच्छे से सेकना होता है, और उनके साथ बनाते हैं हम दाल, जो कि दाल तो हर किसी पे बनानी आती है, उसमें नॉर्मली दाल बनती है, थोड़ा तड़के वाली अच्छे से बन अच्छी बनती है। तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, उसमें मैंने थोड़ी सी वीडियो बना ली है और इसमें आप ज़रूर देखें कि किस तरीके से, और बने, बनाने का तरीका मैंने बता दिया है, क्योंकि मैं उस टाइम बिल्कुल बच्चे आ चुके थे उस टाइम पे और मेरे को एकदम माइंड से निकल गया, मैं वीडियो नहीं बना पाई, उसके लिए सॉरी। लेकिन मैं आप लोगों के जितनी मैंने बनाई है इतनी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी
देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से रहती हैं दाल बाटी और बहुत ही टेस्टी लगती हैं खाने में भी ये। तो चलिए बनाने की विधि बताती हूँ मैं आपको।
दाल बाटी ये मैंने आज बनाई थी। इसका आटा थोड़ा टाइट गूंदना पड़ता है और आटे में डालते हैं। जैसे आटा नॉर्मली रहता है, जैसे हम रोटी बनाते हैं जिससे, और ये बर्तन होता है बाटी वाला जिसमें मैं इनको सेक रही हूँ। तो आटे को क्या है, टाइट गूंदने के बाद में इनकी ऐसे जैसे मैंने बना रखे हैं गोल गोल, इनको बनाने के बाद में इसको एक पतीले में गरम करना होता है। इन सारी बाटियों को थोड़ा हल्का सा गरम करना होता है, पानी में, भाप में नहीं डालना, पानी में ही डालना है डायरेक्टली। और फिर हम इसको इस तरीके से पकाते हैं, जैसे मैं इस पे पका रही हूँ, देख सकते हैं आप। और ये इसका बर्तन आता है, बाटी का बर्तन अलग से। और ये देखिए दाल, ये मैंने दाल बनाई थी इसके लिए कुकर में, और दाल भी बहुत ही तीखी बनानी पड़ती है इसके साथ में, और बहुत ही टेस्टी लगती है दाल बाटी। इसका बनाने का दाल तो हर किसी को बनानी आती है, लेकिन बाटी का जो मैंने आपको बताया है उस तरीके से बनानी है।
चूरमा तो बहुत टेस्टी था इसका।
जैसे आटा लेना है, आटे को
चूरमा तो अच्छा बना।
चूरमा तो बहुत अच्छा था।
गूंदना है, टाइट रखना है थोड़ा, उसमें अजवाइन, नमक डालना है आटे में।
वो अपना अपना तरीका हो जा अब नहीं।
और ये देखिए इस तरीके से होती हैं ये उबलने के बाद में, बनने के बाद में देखिए इस तरीके से गोल बनाना है आटे को।
हम्म। तन्नू ब्लैक
तो इसको मैंने एक पतीले में पानी डाल के उबाल लिया था, आप देख सकते हैं। मैंने आप लोगों के लिए थोड़ी सी वीडियो रखी थी इसीलिए।
पन तनु तो फ़ोटो खींच लेना इसका है।
ये देखिए कितने अच्छे से हमने पतीले में, ज़्यादा नहीं है, दस मिनट उबालना है बेसन को।
नहीं इसी में तरीका ले गया
जैसे पानी डाल दिया आपने, उसी में आटे के इस तरीके से गोल बना के उनको सर्कल साइड शेप में और पतीले में डाल देना है। देखिए फ्रेंड्स, और ये बनके कंप्लीट हो चुकी हैं और इनको अच्छे से सेक लेंगे अभी। तो देखिए फ्रेंड्स, दाल बाटी बनके तैयार हो चुकी हैं। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी।